डॉक्टर सिवा जी काल गे अध्यक्षमोदे सबसे पहले मैं आपका शुक्रियादा करता हूँ और आपके माध्यम से मैं लातूर चुनाक्षेतर के सभी जनता का भी शुक्रियादा करता हूँ कि उन्होंने मुझे आशिर्वादे के यहां पर भेजा This is my maiden speech, sir आज मैं यहां स्वास्त मंत्राले के आनुदानों की मांग पर हो रही चर्चा पर बोलने के लिए खड़ा हूँ वित्त मंत्री जी द्वारा प्रस्तुत बजट में इस बात की उमीद थी कि इस बार बजट में खेल्थ पर फोकस सबसे ज़ादा रहेगा लेकिन अपसूस की बात है कि जिन नव प्राथमिकताओं की घोशना की गई उसमें बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि स्वास्त को जगह नहीं दी गई अध्यक्ष मोदय सरकार ने सहत और स्वास्त क्षवाओं को जितनी जरुरत थी उससे 73% कम बजट अलोकेट किया है अध्यक्ष मोदय बजट से अईश्मान भारत योजना में बड़ी रहात की उम्मीद की जा रही लेकिन आइसी कोई बड़ी घोशना इस बजट में नहीं की गई है अध्यक्ष मोदय मैं आपके माद्यम से बताना चाहता हूँ कि 2017 की National Health Policy में GDP का 2.5% खर्च का टारगेट था इसमें केंद्रा और राज्य सरकार दोनों का खर्चा सामिल था लेकिन 2024 में शिर्फ 1.9% GDP से हेल्ट के उपर खर्चा किया गया है जो की अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है अध्यक्ष मोदय भूतान नेपल जैसे गरीब देश भी भारत से ज्यादा हेल्थ पर खर्चा कर रहे है अध्यक्ष मोदय हेल्थ का बजट 3.3 लाक रुपीज होना चाहिए था जिसमें सिर्फ 91,000 करोड दिये गये है यह सिर्फ 27% है भारत के भारत में शेहत पर होने वाले कुल खर्चे में 53% लोग अपनी जैब से खर्चा करते हैं बजेट में फंड की कमी की वज़े से इसका हेल्थ इंट्रस्ट्रक्चर पर काफी असर पड़ता है मैं कुछ आकड़े आपते के सामने रखना चाहता हूँ देश में प्राइवेट हस्पिटल 47,000 और सरकारी हस्पिटल 26,000 है प्रती 1,000 लोग बेड की संख्या 1.3 है जबकि दुनिया भर में 2.6 है और WHO के माननेता के अनुसार ओ 3.5 होना चाहिए इसके लिए कोई प्रावधान इस बजट में नहीं किया गया भारत की हेल्थ इंडस्टी लगबग 31,000 करोड की है जबकि सरकार 91,000 करोड सिर्फ खर्चा करती है बाकी बोज स्टेट सरकारे और जनता उठा रही है भारत की जनता इलाज के लिए सरकार का काम बाकी देशों की तुन्मा में सबसे कम दिखाई देता है इंफलेशन के साथ बजट के आकड़े मैच नहीं करते अध्यक्ष मोदे देश में प्राइमरी हिल्थ सेंटर की संख्या दोजर चुबिस के डाटा के आनुसार 25,308 है ये बहुत ही कम है और इसे बढ़ानी की जरूरत है हिल्थ सेक्टर में मैन पाउर की भारी कमी है इस माद्यम से सरकार से मांग करता हूँ कि प्राइमरी हिल्थ सेंटर में दो के बजाए तीन मेडिकल अफिसर्स की नियुक्ति की जाए जिसके बदोलत हर पीएची पर 24 घंटे डॉक्टर की उपलब्दी हो सके और दुख की बात है कि बहुत सारी जग़पर शिर्फ एक मेडिकल अफिसर काम करते है डॉक्टर, पैड़ामेरिकल स्टाफ, आशा वरकर्स, अंगनवाडी वरकर्स, नर्सेस का पेमेंट, काम के घंटों के आनुसर मिलना चाहिए अध्यक्ष मोदय स्पेशालिस्ट डॉक्टर की भारी कमी अपने देश में सब तरब दिखाई देती है उसके बावजूद College of Physician and Surgeon जैसे PG Examining Body जो 112 साल से कारियरत है जो की CPS मुंबई के नाम से पूरे देश में परीचित है और PG डिप्लोमा और फेलोशिप्स देने का इनका काम सालों से चालू है PG NEET के मेरिट के उपर और सरकार के दौरा इसके अडमिशन किये जाते हैं इसके दो साल से अडमिशन बंध है जो मुझी सरकार दौरा बुजरात में भी चालू किये थे लेकिन वो अभी बंध है मैं आपके माद्यम से यह चालू करने की मांग करता हूँ और इसका सक्षमी करन करने की मांग करता हूँ अध्यक्षमोदय ये खुशी की बात है कि सरकार ने तीन दवाईयों के उपर का टैक्स माप किया लेकिन सिर्फ तीन दवाईयों का माप करके काम नहीं चलने वाला इसके साथ साथ मेडिकल इक्विपमेंट्स, मेडिकल इंप्लांट्स इसके उपर भी टैक्स माप होने की जरुरत है जो की सर्वसामाने जनता का खर्चा का बोज कम कर सकती है अध्यक्ष माहराद, मैं आपके माध्यम से मेरे चुनावक्षेत्र की कुछ मांगे रखना चाहता हूं मेरे चुनावक्षेत्र में रीजनल आयूश इंस्टिटूट के एक निर्मान हो जो अईश्मंत्राले अभी सोच रहा है कुछ रिजनल इंस्टिटूट के डिवलम्मेंट के बारे में, वो मेरे चुनाउक्षेत्र में एक चालू हो, क्योंकि लातूर महारास्ट्रा का एक एजुकेशनल हब है, और महारास्ट्रा करनाट का तेलंगना के बहुत सारे लातूर में एजुकेशन के लिए आते हैं, और वहां पे एक रिजनल इंस्टिटूट चालू किया जाए, हमारे लातूर में जिल्ला रुगनाले नहीं है, पिछले 16-17 साल से, सर आपके माद्यम से में एक तुरंत नए 500 बेडेड डिस्टिक हस्पिटल की फुली इक कि उसर मुझे बोलने का उसर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद, काफी सूची लंबी है, और जीरो आवाद,